अयोध्या, राम मंदिर, बाबरी मस्जिद, 6 दिसंबर। ये वो दिन था भारत के इतिहास में आफ्टर इंडिपेंडेंस जिसने भारत की पॉलिटिक्स को, भारत के वातावरण को हमेशा हमेशा के लिए बदल दिया। ऐसा मैंने कुछ पढ़ा एक न्यूज़पेपर रिपोर्ट में। मैं नहीं मानता। मेरे कुछ सवाल हैं। उन्नीस सौ बानवे के बाद कांग्रेस की सरकारें आई, वाजपेयी जी की भाजपा की सरकार आई, फिर कांग्रेस की सरकारें आई यूपीए की, और अब फिर से भाजपा की सरकार है। मेरे कुछ सवाल हैं। क्या अयोध्या में unemployment खत्म हो गई है? क्या अयोध्या में कोई भी ऐसा इंसान नहीं है जो खाली बैठा है? क्या सारे अयोध्या के बच्चों को काम मिलता है, रोजगार मिलता है? क्या अयोध्या की सड़कें मध्य प्रदेश यानी अमेरिका की सड़कों से ज्यादा अच्छी हैं? क्या अयोध्या में 24 घंटे बिजली आती है? क्या अयोध्या में पानी की कोई समस्या नहीं है, सब ओके है? ये कुछ सवाल मेरे जहन में उठते हैं और मैं ये सोचता हूं कि इतना सारा मीडिया टाइम अयोध्या पे मस्जिद के गिरने पे और मंदिर के बनने पे लगाया जाता है। क्या हम भारतीय किसी भी मजहब से हों, क्या हम उस 25 साल पुराने इतिहास को नहीं बदल सकते? क्या हम उस 25 साल पहले जो बाबरी मस्जिद, अ, राम मंदिर केस में जो बाबरी मस्जिद गिराई गई थी, उस इतिहास को नहीं बदल सकते? क्या हम ये नहीं सोच सकते कि हमें अयोध्या की progress करनी है, हमें अयोध्या की लोगों की progress करनी है? क्या हम इतने बंट गए हैं मजहबों में? बस यही सवाल आज मैं आपके जहन में छोड़ के जा रहा हूं। और इससे अब मैंने कुछ, आप सोचेंगे कि आप एक मजहब से हैं, दूसरे से हैं, तीसरे से हैं या चौथे से हैं, उसका फर्क नहीं पड़ता। क्या हम भारत की नई पीढ़ी अयोध्या में सिर्फ मंदिर और मस्जिद मुद्दे पे हाँ, कितने और सालों लड़ते रहेंगे, कितने और सालों हम सोचते रहेंगे और मीडिया का टाइम खराब करते रहेंगे? development कहां है, progress कहां है? क्या इतना मीडिया टाइम अगर अयोध्या के इश्यूज पे लगाया जाता रादर देन जस्ट अ मंदिर और जस्ट अ मॉस्क, तो क्या अयोध्या वासी ज्यादा खुश ना होते? सोचिएगा, विचारिएगा। मैं 5 फुट 6 इंच Robinhood, कुछ विचित्र ही विचार होते हैं मेरे, अलग से विचार होते हैं।
aam press पे कल पहला बैच हमारा शुरू हो रहा है ट्रेनीज का। 25 साल बाद मैं आपको गारंटी कर सकता हूं, aam press पे आज ही के दिन एक ऐसा वीडियो बनाएंगे कि जिसमें अयोध्या की development की बातें होंगी, आपकी स्टेट की development की बातें होंगी, आपकी पंचायत की development की बातें होंगी। मंदिर और मस्जिद की बातें ना कभी यहां हुई हैं और ना कभी यहां होंगी। यही है aam press का जादू, जनता का प्यार। जय जनता, साथ में मिलके रहो, प्यार से रहो और किसी भी सियासी पैंतरों से, एक के हों या दूसरे के हों, बच के रहना। क्यों? क्योंकि जब तकलीफ आपके ऊपर आएगी ना, तकलीफ छोड़ो, जब आपके पेट में भूख भूख लगेगी ना, तो ना एक ने साथ देना है और ना दूसरे ने देना है। अपना ख्याल रखिएगा, अपने पड़ोसियों का ख्याल रखो, अपने मजहब वालों का ख्याल रखो, अपने से दूसरे मजहब वालों का भी ख्याल रखो। ये भारत चाहिए आज के यूथ को। जय हिंद।